नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल. मेरा नाम है अंकित। आज हम फिर से average पे बात करेंगे। तो average का फॉर्मूला है sum of all observation divide by total number of observation. इसको थोड़ा और समझते हैं क्योंकि इसके कॉन्टेक्स्ट में कई क्वेश्चंस हैं जो कि बहुत सिंपली सॉल्व हो सकते हैं, बट थोड़ा सा इसको समझ लिया जाए। Sum of all observations divided by total number of observation आखिर करता क्या है, इससे होता क्या है। तो हम एक डाटा उठा लेते हैं। मान लीजिए पाँच स्टूडेंट्स के मार्क्स का डाटा है, जैसे कि टेन, फिफ्टीन, फाइव, एट और सेवनटीन। ये मार्क्स हैं उनके, किसी भी फिफ्टी में से मान लीजिए मार्क्स हैं या ट्वेंटी में से मार्क्स हैं। अब इसका अगर हम average निकालते हैं तो क्या करेंगे, टोटल सम कर लेंगे, टेन, फिफ्टीन, फाइव, थर्टी और ये ट्वेंटी फाइव यानी फिफ्टी फाइव, ये टोटल सम हुआ। और अगर मैं इसको टोटल जितने ये लोग हैं, observations कितने हैं, फाइव हैं, तो फाइव से अगर डिवाइड कर दूंगा तो इलेवन आ जाएगा हमारा average. ये average आखिर करता क्या है, तो जिस तरीके से मीन, मीडियन, मोड जो कि सेंट्रल टेंडेंसी हैं, सारे observations को सेंटर की तरफ ले जाती हैं, उसी तरीके से हमारा average भी, मीन और average एक तरीके से इक्विवेलेंट है, वो उसको इस इलेवन की तरफ ले जाता है। मतलब जो ऊपर है फिफ्टीन पे है वो भी इलेवन पे आ जाएगा, जो टेन पे है वो भी इलेवन को रिजेंबल करेगा, शो करेगा, दर्शाएगा। जैसे अगर मैं कहूँ कि अभी ये भी इलेवन हो गया है, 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 तो इस कॉन्टेक्स्ट में मैं समझाना चाह रहा हूँ आपको कि average आखिर करता क्या है, ये फॉर्मूला आखिर करता क्या है। ये सभी डाटा को, जितना भी हमारा observations है, उसको एक तरफ ले जाता है। जैसे फाइव, अब अगर कोई पूछे कि क्लास का average मार्क्स कितना है तो इलेवन बताएंगे। अब उसमें जो फाइव वाला बच्चा है वो भी इलेवन से शो हो जाएगा, जो एट वाला बच्चा है वो भी इलेवन से शो हो जाएगा, और जो फिफ्टीन है वो भी इलेवन से शो हो जाएगा भाई इस क्लास का मार्क्स तो, average मार्क्स तो इलेवन है, इसका मतलब फिफ्टीन भी इलेवन हो गया और फाइव भी इलेवन हो गया। तो average ये काम करता है, मतलब ये फॉर्मूला ये काम करता है। इस कॉन्टेक्स्ट में जो क्वेश्चंस हमारे एग्जाम में आते हैं काफ़ी इजी होते हैं, वो हम देखते हैं। तो हमारा क्वेश्चन है average of six number is forty five point five, if a new number is added the new average becomes forty six, find the number. अभी अभी हमने देखा कि average में क्या होता है, जो सम होता है वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। अगर किसी छः नंबरों का average forty five point five है, इसका मीनिंग क्या हुआ कि वो छः वो नंबर इसको रिजेंबल कर रहे हैं, फोर्टी फाइव पॉइंट फाइव पे हैं। मतलब अगर मैं छः बार फोर्टी फाइव पॉइंट फाइव लिख के आपको समझाऊं तो इजीली समझ आएगा मैं क्या कहना चाह रहा हूँ।
अब हमने इसमें एक नए नंबर को ले आए हैं जिसकी वजह से average 46 हो गया है। तो अगर average 46 हो गया है तो क्योंकि average जो होता है वो सब नंबर को इक्वल पे ले जाके रख देता है, मतलब जो 45.5 है वो 46 हो गया, ये 45.5 भी 46 हो गया है, ये 45.5 भी 46, ये भी 46, ये भी 46, ये भी 46, और जो नया नंबर आया है वो भी 46 पे होगा क्योंकि average सभी सातों नंबर का, क्योंकि एक नया नंबर ऐड हो गया है तो नए सातों नंबर का average 46 हो गया। इसका मीन नया नंबर जो हमें फाइंड करना है वो क्या है और कितना है, तो वो नया नंबर इसमें 0.5 का बढ़त दे रहा है, इसमें भी 0.5 का बढ़त दे रहा है, सब में छः बार वो 0.5 का बढ़त दे रहा है और 46 वो खुद है। तो हमारा न्यू नंबर क्या है, तो 0.5 मल्टीप्लाइड बाय 6 प्लस 46, यानी कि 3 प्लस 46 इक्वल्स टू 49। अगर हम छः नंबर जिनका average 45.5 है उसमें सातवां नंबर 49 जोड़ देंगे तो सातों नंबर का average 46 हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, the average salary of five person is 5000, salary of one person is added, the average increases to 5200, find salary of new person. Question कह रहा है कि पांच लोगों की सैलरी का average है 5000, एक बंदा और उसमें अगर हम जोड़ दें तो average बढ़ जाता है 5200। तो बताइए कि नए बंदे की सैलरी कितनी है। अब हमें ध्यान देना है कि जो average है वो क्या करता है, वो सबको इक्वल पे रखता है, क्योंकि किसी एक की सैलरी ऐड होने से average बढ़ जा रहा है, इसका मतलब उसकी सैलरी इनसे ज़्यादा है और कितनी ज़्यादा है जिसकी वजह से ये इंक्रीमेंट हो रहा है। तो अगर पांच लोगों की सैलरी पाँच हज़ार है, इसका मतलब सभी फाइव थाउजेंड पे हैं और एडिशन के बाद, न्यू मेंबर के एडिशन के बाद ये लोग 5200 पे पहुंच जा रहे हैं और average क्योंकि 5200 है तो न्यू मेंबर भी 5200 पे तो है ही है। तो न्यू मेंबर जो है वो क्या कर रहा है, सबकी सैलरी में 200 का इंक्रीमेंट करा रहा है और फिर भी उसका average 5200 है। इसका मतलब उसकी सैलरी कितनी है, तो 200 जो है फाइव टाइम्स उसने फाइव लोगों में उसने इंक्रीमेंट कराया, यानी 200 मल्टीप्लाइड बाय 5 प्लस जो उसका खुद का अभी का सैलरी है average के हिसाब से, तो यानी उसके पास सिक्सटी टू हंड्रेड उसकी सैलरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, in a class average age of 24 students and their teacher is 15 years, if the age of teacher is left out their average decreases by 1, find the age of teacher. क्या हो रहा है इस कॉन्टेक्स्ट में? यहाँ पे 24 बच्चे हैं और उनका टीचर, उन दोनों सबकी 25 लोगों की एज का average है 15, टीचर चला जाता है तो average घट जाती है। तो टीचर की एज बतानी है हमें कि भाई क्या हो रहा है इस क्वेश्चन में। तो टीचर के जाने से average घट रही है, इसका मतलब टीचर की एज जो है वो ज़्यादा है। और average में क्या सीखा हमने इस फॉर्मूले से कि average जो है वो टोटल सम को डिस्ट्रीब्यूट कर देता है सब में। इसका मतलब जो टीचर की टोटल एज थी जो भी, वो सभी बच्चों में डिस्ट्रीब्यूट हो रखी थी, जिसकी वजह से उनका average 15 पे था। अब टीचर के जाने से वो एक से घट गया है, तो टीचर की एज कैसे निकालेंगे? तो जो टीचर गया वो 24 बच्चों में से 24 उम्र तो एक एक करके 24 वो ले गया और 15 जो उसका खुद का average था वो भी ले गया। तो टीचर की उम्र क्या हुई? तो 24 बच्चों में से टीचर एक साल चुरा ले गया, प्लस 15 जो उसका खुद का average बना हुआ था बच्चों की वजह से, उसका कम हो रखा था, बच्चों का बढ़ रखा था, क्योंकि टीचर के पास ज़्यादा मात्रा में उम्र थी। तो टीचर की उम्र कितनी हुई? 24 प्लस 15, 39। इस तरीके से हम क्वेश्चनों को करेंगे, देखेंगे कि जहां हमारी average अगर बढ़ रही है इसका मतलब बंदा आ रहा है, और average घट रही है इसका मतलब बंदा जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, the average of a student in 4 subjects is 75। If the student obtain 80 marks in the fifth subject, find the new average. कोई एक बच्चा है जिसके 4 सब्जेक्ट का average है 75 और नेक्स्ट सब्जेक्ट में उसने 80 मार्क्स ले लिए, तो अब नया average जो पांचों सब्जेक्ट को मिला के बनेगा वो क्या होगा? तो जैसा कि हमने समझा अपने कॉन्सेप्ट में कि अगर average 75 है, इसका मतलब चारों जो सब्जेक्ट्स हैं वो 75 के आसपास, मतलब 75 को रिजेंबल करेंगे, क्योंकि अभी हमें मार्क्स नहीं मालूम है, average मालूम है, कोई ज़्यादा भी हो सकता है कोई कम भी हो सकता है, लेकिन average क्योंकि 75 है तो सारे 75 को रिजेंबल करेंगे। अब लास्ट सब्जेक्ट में उसके आ गए 80 मार्क्स, तो वो average पे कैसे चेंज डालेंगे? तो अगर लास्ट सब्जेक्ट पे 80 मार्क्स आ गया तो इसमें average के हिसाब से 5 ज़्यादा है, जो average हमारा 75 75 है इसके पास 80 है, तो इसमें 5 ज़्यादा है। वो 5 क्योंकि ये फिफ्थ सब्जेक्ट है, इसमें से अगर हम 5 निकाल लें, 75 ही रख दें, और इस 5 को वापस से, क्योंकि average में इक्वली डिस्ट्रीब्यूशन होता है, तो इस 5 को वापस से सब में बांट दें तो सबको एक एक एक्स्ट्रा मिल जाएगा।
सारे छिहत्तर पे पहुँच जाएँगे। और हमारा जो सम होगा 80 को और इन 75 को, सभी 75 को मिलाने के बाद वो इक्विवेलेंट हो जाएगा वापस से, तो न्यू average हो जाएगा 76। तो गाइज ये थे आज के हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। बाकी और कुछ क्वेश्चंस जो इम्पोर्टेंट हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, उनके साथ हम मिलते हैं अपनी नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।